ब्लूप्रेंट उत्तमते अगेटमी आप सभी का स्वागत है मेरा नाम है डॉक्टर अमन्दांगी और आज हम पढ़ेंगे प्रिजर्वेशन ओफ फूड सबसे पहले आपको पता होने चाहिए क्या इंपोर्टेंस है फूड प्रिजर्वेशन की हम क्यों करते हैं फूड को प्रिजर्व क्योंकि हम चाहते हैं कि जो हमारा वोजन है वो लंबे समय तक सच रहे साफ सुत्रा रहे और डिकमपोजिशन से बचे तो उसकी सेलफ लाइब बढ़ाने के लिए उसकी जो निउट्रिटिव बैल्यू है उसको मेंटेन रखने के लिए और फूड सप्लाइब बढ़ाने के जैसे आपको मालूम हो जब पैकेट वाला दूद नहीं था तो उस समय पर दूद हमारा सौ किलो मीटर तक जाने में खराब हो जाता था लेकिन आज के समय में पैकेजिंग है तो हम सप्लाइब को कही तक भी ले जा सकते हैं अब दूसरा प्रिजर्विशन का काम होता है बै प्रिजर्विशन के क्या क्या मेथड्स हैं जैसे ड्राइंग पास्टॉराइजेशन कूलिंग वैक्यूम पैकिंग बॉइलिंग एडियेशन हीटिंग सॉल्टेंग सुगरिंग मॉडिफाइड एट्मोस्पेयर स्मोकिंग पिकलिंग कैनिंग और हडल टेक्नोलोजी यह टोलो निनमें और शेंडार 6 दिनन में खराब हो जाता लेकिन जो आप ग्रेंश इस्तमाल करते हैं जो ग्याईउं को ग्रें इस्तमाल करते हैं या चावल इस्तमाल करते हैं तो बहौ chili आर तक रखा है दोनों में अंतर sinoका यह फल में पानी की मात्रा अधें और् сх tile में आज में पानी की मात्रा कम है जिस वज़े से उसका decomposition नहीं होता इसलिए वो preserve रहता है advantages क्या-क्या है इसके क्या-क्या फायदे हैं ट्राइंग के सबसे पहले तो ये इसमें electricity की अबश्यक्ता नहीं होती है आप धूब में सवगा सकते हैं time consuming नहीं होता दो देन में पूरा सूख जाता है make winter meals easier winter में आपको ऐसा भोजन करना चाहिए जिसमें पानी की थोड़ी कम मात्रा हो तो आप उस समय इसको consume कर सकते हैं, use कर सकते हैं required less storage space अगर कोई भी product है food product जो सूख जाएगा तो उसको कम जगए के आवश्यक्ता पड़ेगी और ये child friendly है मतलब कोई भी ऐसा है खतरनाक इसमें time use नहीं होता जिससे किसी को कोई नुकसान हो simple method होता है दूसरा method है pasteurization pasteurization किसने कोज की थी pasteurization की pasteurization की कुछ methods होते है एक होता है wet pasteurization इसमें यह most common है इसमें 63 degree centigrade पर या 145 degree Fahrenheit एक ही बात होती है 30 minute तक किसी भी चीज को गर्म करते हैं उसके बाद इसको ठंडा करते हैं तो वह pasteurize हो जाता है दूसरे method भी है ST, ST का मतलब क्या है इसका मतलब होता है high temperature short time जैसे 22 degree तक हम किसी चीज को heat करें 15 seconds के लिए तब वह pasteurize हो जाएगी एक सेकेंड के लिए तब वह pasteurize हो जाएगी इसी तरह से यह पूरा table है इसमें आप देख सकते हैं अलग-अलग methods है अलग-अलग temperature अलग-अलग time है cooling and freezing cooling and freezing यह most common है हम सभी के घर में इस्तमाल होता है cooling freezing से क्या होता है देखे जो food है उसको खराब करने वाले microorganism होते हैं और जितने वी जो वैक्टिरिया और fungus हैं वो enzymes के दौरा काम करते हैं और enzymes के लिए तीन चीज़ें आती आवर्शक होती है कार करने के लिए आप अभी से याद रख लीजे एंजैम के लिए तीन चीज़ें पानी तापमान और pH पानी तापमान और pH पानी अगर कम होगा तब भी enzyme काम नहीं कर पाएंगे जो हमने drying में देखा तो food नहीं सड़ता है दूसरा तापमान तापमान अगर हम कम कर देंगे तो enzymes जो हमारे हैं वो inactive हो जाते हैं ध्यान रखना, inactive होते हैं नश्ट नहीं होते, inactive होते हैं तो enzymes जब इनकी inactive हो जाते हैं तो उस बज़े से हमारा food जैसा का तैसा बना रहता है, उसमें कोई भी decomposition नहीं होता, food जो इस्तमाल होने वाले फ्रेज होते हैं उनमें फ्रीजिंग नहीं होती है उनमें कूलिंग होती है दूसरा है वेक्यूम पैकिंग क्या होता है वेक्यूम पैकिंग में आप निर्वात का निर्माण कर देते हैं किसी भी एयर टाइट पैकेट हो उसमें आप वेक्यूम पंप को demage कर सकते हैं फिर अगला है boiling boiling से हम कैसे बचा सकते हैं कोई भी fresh food item है अगर हम उसको boil कर देते हैं जो जो ऊपर fungus और वेक्टरिया ग्रो कर रहे थे वो damage हो जाते हैं नश्त हो जाते हैं इसलिए हमारा जो food item है थोड़े लंबे समय तक हमारीटेन कर सकता है अगला हमारा है irradiation, irradiation का क्या मतलब होता है? irradiation का मतलब है विकरण, विकरण मतलब क्या है? कोई भी जो हमारी alpha race हैं, gamma race हैं, जो ionizing radiation जिनको अपन बोलते हैं, जो खतरनाक होती है जीवों के लिए उनको हम अपने फलों के उपर apply करते हैं जो हमारी सब्जियां रहते हैं उनके उपर apply करते हैं जिसकी वाईसे ताप्मान अगर हम कम करेंगे तो वह inactive हो जाते हैं और heating करेंगे मतलब ताप्मान बढ़ाएंगे तो वह in-naps नष्ट हो जाते हैं तो इसलिए हम heating करके भी बहुत सी चीज़ों को रख सकते हैं जैसे अनाज या दलीया इनको हम भून करके रखते हैं तो उसको heating किये अपने उसके सारे के सारी माइक्रोजनिंग खतम किये और उसको लंबे समय तक हम उसको यूज़ कर सकते हैं. अगला होता है सॉल्टिंग, सॉल्टिंग नॉर्मली यूज यूज होता है हमारा फिसिंग इंडस्ट्री में, जो बड़ी-बड़ी मचली हैं समदुर से पकड़ी जाती है उन्हें वरफ और नमक के गोल में रखा जाता है ताकि जो भी माइक्रो और गिनर्जम है पोस नमक को सहन ना कर पाएं और मर जाएं अगला होता है सुगरिंग सुगरिंग क्या होता है सुगरिंग आपने सुना होगा चासनी बनती है चासनी में या फर आपने मुरब्बा सुना होगा आमले का मुरब्बा बेल पत्र का मुरब्बा तो यह सारे चीजें जो मुरब्बा बनता है इसमें क्या होता है इसमें क्या से फाइदा क्या है कि जितने भी एरोवेक बैक्टरिया और फंगस हमारे हैं वो कोई भी ग्रो नहीं कर पाएंगे इसलिए वो हमारा जो भी प्रोड़क्ट उस पैकेट के अंदर है वो सेफ रहता है अगला है स्मोकिंग नॉर्माली हमारे ट्राइवल एरिया में यूज की जाती है जहां एक बार सिकार करते हैं वो लंबे समाय तक उस मास को इस्तमाल करना होता है तो इसमें थोड़ी आग से थोड़ी दूरी पर हम मीट को लटका देते हैं जिसमें स्मोक की बन जाती हो साथ में उस हीट के कारण जो बैक्टरिया और फंगस पहले से उपलब द थे उस मास के ऊपर वो खतम हो जाते हैं अगला है पिकलिंग मतलब अचार बनाना आप सभी लोग जानता होंगे सभी के घर में अचार बनता है अचार में क्यों सुरक्षत रहत ह salvation क्या मत्लब आप सबीद लोग हल्दीराम की जैसे आपने मिफाइण देखी होंगी तो वह कोई भी इस atla कंतेनर होने के कारण अगले जो बैक्टरिय आने वाले थे यहर भी उसमें ने यहाएगए जिस वयसे खाने की लाइक बढ़ सेल्फ लाइब बढ़ जाती है उसके बाद होता है हाइडल टेकनोलोजी या बैक्सिंग हाइडल का क्या मतलब है अवरोध पैता करना जैसे बैक्टिरिया मालो संपर्क में आही ना पाए हमारे कोई भी फाल है सब्जी है या कोई भी और भोजन है जैसे आपने देखा होगा आप में होगा यह मोश्चली परफॉर्म किया जाता है ऐपल की लिए एपल के उपर आपको देखना थोड़ा थोड़ा बैक्सा लगा रहता है जिससे क्या होता है कि कोई भी बाहरी तापमान का या पर बाहर के कोई भी प्रवाइब कोई भी फरक नहीं पड़ता है अगला हमारा मेथाड है कुछ चेमिकल मेथाड होते हैं चेमिकल मेथाड में आपको केबल केमिकल के नाम मालूम होने चीज जैसे बेंजोएड्स है नाइट्राइड्स है अल्कॉल है विनेगर है जैसे आपने यह नॉर्मली तो उसमें क्या होता है कि अल्कॉल डाला जाता है ताकि वह दबाई की सेल्फ लाइफ अधिक समय तक रहे